भाई हमारे यहाँ पे ना गलतियों की माफी नहीं होती, सजा सजा दी जाती है,
आज का माहौल खराब।
अच्छा चलो।
तो सजा के लिए रेडी रहना।
सो गाइस, bigg boss में love kataria ने sai ketan rao को धमकी दे दी और एक्टर रणवीर शौर्य ने love kataria को कुछ ऐसा कह दिया जिसकी वजह से bigg boss में फिर से यूट्यूबर वर्सेस एक्टर का मुद्दा स्टार्ट हो गया है। ऑल्सो Elvish Yadav का भी love kataria की फाइट पर रिएक्शन आया है, पर उससे पहले लाइव फीड से हाईलाइट्स बता देता हूँ। सो गाइस, कल लाइव फीड में bigg boss का फर्स्ट टास्क हुआ जो कि मे बी आपको आज के एपिसोड में देखने को मिल सकता है। सो बेसिकली वो एक डिबेट टास्क था जिसमें जो कॉन्टेस्टेंट्स बाहर की बातें करते हैं और जो अपने शेल से बाहर नहीं निकले हैं उनको बताना था कि उनका घर में क्या कंट्रीब्यूशन है। बेसिकली दो टीमें थीं। टीम वन में love kataria, नीरज गोयत और अरमान मलिक थे। टीम टू में रणवीर शौर्य, sai ketan rao एंड सना सुल्तान थी और जज थे दीपक चौरसिया। और बेसिकली टीम वन यानी love kataria की टीम को खुद को डिफेंड करना था और टीम टू का काम होगा love kataria की टीम का घर में क्या कंट्रीब्यूशन है उस पर सवाल उठाना और बाकी के बचे हुए घर वाले ऑडियंस होंगे जो कि दोनों टीमों से सवाल कर सकते हैं। सो वहां तीनों कॉन्टेस्टेंट्स को लेकर काफी सारे सवाल उठाए गए और टीम वन ने काफी अच्छे से जवाब भी दिया। और मैंने आपको बताया था इस टास्क से पहले love kataria एंड रणवीर शौर्य के बीच में एक फाइट हुई थी और दोनों के बीच में एक तरीके की राइवलरी क्रिएट हो गई है। तो रणवीर शौर्य ने love kataria की ऑडियंस को लेकर कुछ ऐसा कह दिया जो कि love kataria को अच्छा नहीं लगा। रणवीर कहे लवकेश का कंट्रीब्यूशन इस घर में सिवाय जहर घोलने के, ताने मारने के अलावा अभी तक कुछ किया ही नहीं है। जीरो कंट्रीब्यूशन है उनका। जब तक उन्हें कोई ड्यूटी नहीं मिली उससे पहले उन्होंने क्या किया है। उनको लगता है इस घर में कंट्रीब्यूशन ये है कि जो उनकी बाहर की ऑडियंस है उनको दिखाने के लिए बोलते रहना, यही इनका कंट्रीब्यूशन रहा है। और दूसरी बात, उनका पोटेंशियल क्या है इस घर में, उनको ना कोई काम करना आता है। उनको लगता है उनकी जो पर्सनैलिटी है जो बाहर चैनल पर उनके लोग देखते होंगे, जाने कौन लोग देखते होंगे, उससे उनका कंट्रीब्यूशन हो जाएगा, पर वो बिल्कुल जीरो है। सो इस पे love kataria रिप्लाई किए, भाई तू मेरे को बीस बात बोल ले पर मेरी ऑडियंस को कुछ मत बोल, वो मेरे को प्यार करके यहाँ तक पहुंचाए हैं। तुमने बोला ना ऑडियंस कौन होगी जो देखती होगी, भाई बहुत बढ़िया है ऑडियंस मेरी, मेरे लिए भगवान है वो। आफ्टर that love kataria ने उनके हर सवाल का काउंटर किया। साथ ही मेजोरिटी ऑफ ऑडियंस ने love kataria की टीम को सपोर्ट किया और love kataria की टीम टास्क जीत गई। इसके बाद sai ketan rao एंड love kataria के बीच में एक फाइट देखने को मिली। बेसिकली केतन रणवीर से love kataria के बारे में बात कर रहे थे। वो कहे उसको बात करने का तरीका नहीं है, रणवीर कहे दोनों को नहीं है, विशाल एंड love kataria दोनों बदतमीज हैं। जिसपे साई केतन love kataria का सोफा पर पैर रखकर खड़े होने वाला इंसिडेंट रिकॉल किए और कहे मुझे ना ऐसे रख कर देने का मन कर रहा था पता है। तभी सडनली love kataria पीछे से आते हैं और कहते हैं रख दो भाई, क्यों करते हो हेट मेरे से, मुंह पर बोला करो ना। जिसपे रणवीर बीच में बोलते हैं तुम्हारा ताने देना ह्यूमर नहीं है। इस पे love kataria कहे आपको पसंद नहीं है तो मैं आपसे बोलना ही छोड़ देता हूँ। इसके बाद love kataria साई केतन से कहे ये थप्पड़ वाली बात मुंह पर बोलोगे तो अच्छा लगेगा।
साई बोले बोल तो रहा हूँ। कटारिया थोड़ा सीरियस होकर कहे भाई हमारे यहाँ गलतियों की माफी नहीं होती, सीधे सजा दी जाती है, तो सजा के लिए रेडी रहना। आ गई बात समझ में? तो साई केतन कहे तुम ये होल दे रहे हो मुझे। फिर लव कटारिया ने कहा एक होता है गूदा और एक होता है शरीर, मोर बनाना आता है अच्छे अच्छों को। जिसपे साई कहे मोर ना किसी और को बना ले, मैं तेरा कैंडिडेट नहीं हूँ। सो बेसिकली दोनों के बीच में ये कहा सुनी हो रही थी। सो ये झगड़ा इतना ही था। सो लव कटारिया की रणवीर शौर्य एंड sai ketan rao के साथ फाइट पर Elvish Yadav का भी रिएक्शन आ गया है। वो अपने आज के व्लॉग में क्या कहे आप खुद देखिए।
भाई आज क्या हुआ, आज इसकी लड़ाई हुई थी उससे रणवीर शोरे से। तो उसमें कटारिया ने क्या करा, वो वो जो पैर रख के बात करी, वो उठ के आया कि this is disrespect और ऐसे बात नहीं कर सकते। देखो ये चीज़ वहां तक वैलिड है, आ, मैं तुम्हें बता देता हूँ, मैं बिल्कुल अनबायस्ड रहूँगा कभी तुम्हें कटारिया को वैसे है बायस्ड बट इस बारी अनबायस्ड कि नो डाउट उसकी एज ज़्यादा है, बट कटारिया ने मेरे हिसाब से इंटेंशनली कुछ नहीं करा कि जिससे डिसरिस्पेक्ट हो, क्योंकि हम उसको बाहर भी जानते हैं, बाहर भी ऐसा कुछ नहीं करता कि जो अपनी एज से ज़्यादा के लोग हैं उनकी उनने आज तक डिसरिस्पेक्ट करी हो। चार साल हो गए हमको साथ में, तो ये उसकी कोई इंटेंशन नहीं होगी और लगा होगा उसको अंकल जी को हमारे को कि डिसरिस्पेक्ट हुई है, तो उसने उसको काउंटर करा कि भाई ऐसे या वैसे। उसने साथ साथ आपने सुना होगा अगर वाली क्लिप देख के कटारिया ने सॉरी मांगी साथ में, और उसके बाद बोला कि कोई नहीं आप भी रख लो। दूसरी लड़ाई इसकी बजी उसके साथ, ये क्या है ये सामने वाला लड़का sai ketan rao के साथ, तो वो तो चलो फालतू बोल रहा, अन्नू कह रहा कि इनू भी तो कह रहा था कि शरीर शरीर देख ले अपना, ये कर ले वो कर ले, और उसके बाद कटारिया तो समझा रहा कि भाई सारी चीज शरीर से ना होया कर। देखो सही बात है बिल्कुल, सारी चीज शरीर से होने लगी।
दिमाग कहाँ जाएगा रात में?
<laughs> अर्चित कर दिमाग का जाएगा।
सो गाइज आपको क्या लगता है इन लोगों की राइवलरी कहां तक जाएगी? कमेंट करके अपना ओपिनियन जरूर से बताना। सो गाइज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को यहां तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर देना और आपको ऐसे ही यूट्यूबर से रिलेटेड bigg boss के अपडेट्स अच्छे लग रहे हैं तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। और गाइज जो लोग neuz man को सपोर्ट करते हैं उनको दिल से thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।